नमस्कार और सलाम। आज सुनवाई शुरू होने वाली थी ज़किया जाफरी के केस में। गए मंगल को भी सुनवाई हुई थी और आज की तारीख दी गई थी और जज साहब ने कहा कि चूँकि ये मैटर लंबी है और बहुत गंभीर है, इसलिए अगले सोमवार तक हियरिंग पोस्टपोन हुआ है, डिफ़र हुआ है और 26 नवंबर 2018 को सुनवाई होगी। 26 नवंबर को सम, 26 नवंबर संविधान दिवस भी है और हम पूरी उम्मीद रखते हैं कि उस दिन की सुनवाई इंसाफ पसंद लोगों की तरफ होगी।
छब्बीस नवंबर।
हमारे साथ खड़ी हैं दुरैया जाफरी, जो ज़किया जाफरी की बहू हैं, तनवीर भाई जाफरी की बीवी हैं और वो आई हैं सूरत से ऑल the way, ताकि उनको भी उम्मीद थी कि इंसाफ हो। दुरैया आपा, आपको कैसा मतलब लग रहा है कि क्या होगा ये केस में?
हमें तो बहुत होप है कि ये केस है ना आगे चला है और ये आगे चलेंगे भी, क्योंकि ये गुलबर्ग सोसाइटी के केस से के, केस के अलावा दूसरे जो पूरे गुजरात के अंदर जो दंगे हुए थे वो केस के लेकर हमने आगे बढ़े हैं। और गुजरात जो हमने गुलबर्ग सोसाइटी के अंदर जो ज़किया जाफरी का जो केस करे थे तो उसके अंदर तो जो वहाँ के जो अम्मी ने जो चश्मदीद गवाह देखे थे और जो अपनी आंखों से देखे थे, तो उन लोगों को उन्होंने जो जो एविडेंस दिए थे उस हिसाब से उन लोगों ने उन लोगों को सज़ा तो हुई है, लेकिन फिर भी हमारे हिसाब से तो थोड़ी कमी हुई है, लेकिन फिर भी कोर्ट ने उसके ऊपर तो अपना फैसला दे दिए। लेकिन ये केस ये केस जो हमने ये पिटीशन दायर करे हैं, ये एफआईआर पूरे ऑल गुजरात के अंदर जो दंगे हुए थे उसके हिसाब से उसमें गुलबर्ग सोसाइटी भी इंक्लूड है और जो ज़किया जाफरी भी और ज़किया जाफरी मेरी सास मदर इन लॉ है, वो उन्होंने ही ये केस है ना वापस रिपीट करवाए हैं और लोअर कोर्ट के अंदर उसको केस को चैलेंज करे हैं हमने ये यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में आके कि जो ये के, के जो हमने 2006 के अंदर ये केस दायर करे थे और उसके अंदर आर बी श्रीकुमार साहब और राहुल राहुल शर्मा ने जो एविडेंस और जो एफिडेविट दिए थे उसको कोर्ट ने अनदेखा कर दिए है। हम उसको वापस है ना को खुलवाना चाहते हैं, उनको एविडेंस को, उनकी कैसेट जो उन्होंने पेश करे हैं, हम उन सबको उन सब चीज़ों को वापस कोर्ट के सामने ला, लाना चाहते हैं। बस हमारा यही केस है और हमको बहुत उम्मीद है सुप्रीम कोर्ट से कि हमको यहाँ न्याय ज़रूर मिलेगा। मेरी सास को भी बहुत उम्मीद है।
ये बहुत अहम बात दुरैया जाफरी ने रखी है आपके सामने कि ज़किया जाफरी केस है वो पूरे गुजरात के जनसंहार को लेकर केस है। आठ छः दो हज़ार छः को कंप्लेंट मतलब आपराधिक याचिका दाखिल हुई थी डीजीपी के सामने। वो केस को लेकर लेकर हम लोग साथ में लेकर सुप्रीम कोर्ट तक आए। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने क्लोजर रिपोर्ट या फाइनल रिपोर्ट के बाद हमको प्रोटेस्ट पिटिशन दाखिल करने की का अधिकार दिया उसके। और सबसे बड़ी बात है कि उम्मीद हम रखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट देखे कि कहाँ नाइंसाफ़ी हुई है और वो नाइंसाफ़ी को करेक्ट करने का काम सुप्रीम कोर्ट करे ताकि ये बहुत बड़ा एक संघर्ष आगे बढ़ सके। ज़किया अपा जाफरी की इस वक्त तबीयत बहुत ख़राब है, इसलिए वो नहीं आ सकी, नहीं तो एक एक हियरिंग में वो आने, शुरुआत में आखिर में ज़रूर आती थी। हम बस उनके लिए दुआ करते हैं कि उनकी तबीयत जल्दी से जल्दी अच्छी हो जाए और हम शुक्रिया अदा करते हैं दुरैया जाफरी को और तन्वी जाफरी को, जो मतलब पूरे परिवार को जो डट के इंसाफ के लिए, सारे गुजरात के विक्टिम्स के लिए वो खड़े हैं, संविधान पे जो अपराध हुआ 2002 में उसके लिए खड़े हैं, हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया दुरैया आपा। और कुछ कहना है आपको?
हाँ, मैं ये भी कहना चाहती थी कि सीट ने तो ये केस के अंदर जो रिपोर्ट दी थी उसके अंदर तो उन्होंने चार्ज गुनाह गुनाहगार ही बताए थे और आगे चलाने का भी कहा था। एम एस एम एमिकस क्यूरी ने भी जो रिपोर्ट दी थी उन्होंने यही कहा था कि ये ये गुनाह इसमें लगता है और इसको आगे चलाना चाहिए। इसीलिए हम चाहते हैं कि वापस के, के सुप्रीम कोर्ट उसके ऊपर सुनवाई करे और हमारे केस को आगे बढ़ाए और हमें न्याय दे और हम उनसे न्याय की गुहार लगाते हैं बस। और हम आगे अल्लाह मालिक है।
ये बहुत बड़ी बात रखी गई कि जहाँ पे एसआईटी के खुद के रिपोर्ट में माना गया था कि बड़ी एक साजिश के बारे में कुछ न कुछ बिंदु हैं, तो क्यों ये इसको ट्रायल न रखा जाए, क्यों इसके कानूनी कार्रवाई आगे न हो, ये बहुत बड़ा सवाल है सुप्रीम कोर्ट के सामने। हम पूरी उम्मीद रखते हैं कि अगले सोमवार को जब सुनवाई होगी ये पूरी बात पे दलीलें रखी जाएंगी और सुप्रीम कोर्ट हमारी याचिका को एडमिट करके जो जो खराबियाँ आई हैं ये केस में उसको सुधारने का काम करेगी। बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार, सलाम।